नेक्स्ट टॉपिक है Vertical Circular Motion. माना कि हमारे पास एक बॉल है एंड हम उसको एक रस्सी से बांधकर हिंज से लटका देते हैं और इसको कुछ वेलोसिटी देते हैं, जिसके कारण यह वर्टिकल प्लेन में सर्कल कंप्लीट करती है। तो हमें फाइंड करना है कि हम इसको इनिशियली मिनिमम कितनी वेलोसिटी प्रोवाइड करें जिससे यह वर्टिकल सर्कल कंप्लीट कर दे। माना कि वर्टिकल सर्कल के लोएस्ट पॉइंट पर पोटेंशियल Energy ज़ीरो होगी और हम इसको वी नॉट वेलोसिटी देते हैं, तो पॉइंट ए पर हम टोटल Energy लिख सकते हैं half m v naught square. Point A पर बॉल पर ऊपर की तरफ टेंशन और नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है एंड सर्कुलर मोशन के कारण इसका सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा m v naught square by L. From second law of Newton हम लिख सकते हैं net force T A minus M G is equal to m v naught square by L. अगर बॉल की हाईएस्ट पॉइंट पर हम Energy की इक्वेशन लिखें तो हम लिखेंगे E is equal to half m V C square plus two m g L. और सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन से अगर हम नेट फोर्स की इक्वेशन लिखें तो हमें मिलेगा T C plus M G is equal to m V C square by L. यदि बॉल को वर्टिकल सर्कल कंप्लीट करना है तो उसके लिए सी पॉइंट पर टेंशन ज़ीरो या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। मिनिमम वेलोसिटी के लिए हम इक्वेशन फोर में T C is equal to zero रख देते हैं। यहाँ से हमें मिलेगा V C is equal to under root G L. इसका मतलब है सर्कल पूरा करने के लिए सी पॉइंट पर बॉल की minimum velocity under root G L होनी चाहिए। वी सी की वैल्यू इक्वेशन थ्री में अगर हम सब्सटीट्यूट करें तो हमें मिलेगा mechanical energy E is equal to five by two M G L. यहाँ से हम इसको सॉल्व करें तो हमें मिलेगा five by two M G L is equal to half m v naught square. Further simplify करने पर हमें मिलेगा v naught is equal to under root five G L. इस प्रकार हमें यदि किसी ऑब्जेक्ट को वर्टिकल सर्कल कंप्लीट कराना हो तो उसे initial velocity under root five G L देनी होगी एंड इस ऑब्जेक्ट की सर्कल के हाईएस्ट पॉइंट पर minimum velocity root G L होगी।